दोस्तो बाहुपली फिल्म को मिली शांदार सफलता के बाद अब इंडियन फिल्म इंडस्रीज के लोगों को ये यकीन हो गया है कि हमारे देश में भी हॉलिवुड की तरह मेगा बजट और मेगा एनिमेटेड फिल्में चल सकती हैं ये फिल्म है आदिपुरिश जी हां दोस्तो वही फिल्म जैसका नाम पिछले कुछ महीनों से लगातार कभी न कभी सुन रहे होंगे और आपको ये मालूम ही होगा कि फिल्म में एक चांदार स्टार कास्ट है जी हां दोस्तो आज के स्ट वीडियो में हम आपको फिल्म आदिपुरिश से जुड़ी एक एक स्क्रूसिव जानकारी देने वाले हैं तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंताग सबसे पहले आपको फिल्म को लेकर सबसे बड़ा अपडेट बताते हैं वो अपडेट ये है कि फिल्म के शूटिंग शुरू हो चुकी है जिहां दोस्तो इस फिल्म का निर्मार 3D में होगा और ये रामायन पर अधारित है जो बड़ाई पर अच्छाई की विजय के इर्दगिर्द घूमती है फिल्म को हिंदी और तेलकू में शूट किया जाएगा और इसे तमिल मल्यालम कंणर और कई अन्य विदेशी फिल्म होगी और इसे भूशन कुमार, क्रिशन कुमार, ओम राउत, प्रसाथ सुताल और राजेश नयर प्रड्यूस कर रही है अब बात करते हैं फिल्म के स्टार कास्ट की इस फिल्म को तानाजे फिल्म के डारेक्टर ओम राउत डारेक्ट कर रही है फिल्म में राम के र दोस्तो वैसे तो ओम राउत ने सबसे बड़ा सस्पेंस फिल्म की एक्ट्रेस के उपर रखा है दोस्तो फिल्म में सीता का रोल कौन निभाने वाला है इसको काफी सिक्रेट रखा गया है लेकिन खबरों की माने तो इसके लिए पहले दिपेगा पादुकोन को अप्रोच किय लेकिन देट्स नहीं होने के कारण दिपेगा ने इस रोल के लिए इंकार कर दिया आप खबर है कि सीता के रोल के लिए कृति सेनन और कृति सुरेश के नाम को कंसीडर किया जा रहा है दोस्तो आपको बता दे कि फिल्म के शूटिंग काफी तेजी से चल रही है लेकिन इस लेकिन फिल्म के काम के हिसाब ते या तारीक थोड़ी आगे पीछे हो सकती है दोस्तो आपको बता दे कि सेफ अली खान इससे पहले भी ओम राउत के साथ काम कर चुके हैं सेफ ने ओम के साथ ताना जी दा अंसंग वारियर में काम किया है एक इंटर्वी के दौरान सेफ से आदिपुरिश की कलाकारों में शामिल होने के बारे में सफाल किया गया था तो सेफ काफी एकसाइटिन नजर आये थे सेफ ने कहा था कि मैं ओमी दादा के साथ फिर से काम करने के लिए रोमान चित हूँ उनके साथ काम करना एक शांदार अनुभव है वहीं प्रभास भी इस फिल्म को लेकर काफी एकसाइटिन है दोस्तो इस फिल्म के लिए मुंबई की फिल्म सिटी में काफी बड़ा सेट लगाया गया है फरवरी 2020 में इस फिल्म की शूटिंग शुरू हुई थी तो सेट पर पहले ही दिन हास्सा हो गया था पताया जाता है कि पहले ही दिन से पर भीशन आख लग गए थी हाला कि समय रहते आख पर काबू पालिया गया लेकिन दोस्तों अब फिल्म की शूटिंग तेजी से चल रही है और अगले साल आपको ये फिल्म सिनमा घरों में देखने को मिल सकती है तो दोस्तों क्या आप भी फिल्म आदी पूरिश को देखने के लिए एकसाइटिड है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें अपनी राये जरूर दें अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें साती हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले